देखिए ये जिलोजी लेब है जंतु विज्ञान लेब जिलोजी प्रेक्टिकल लेब इसमें आप देखिए ये इमन हार्ट का इस्टिक्चर और यहाँ पे आप देख रहे हैं ये हार्ट का है Histological Structure of Heart इसके बाद आप देख रहे हैं Human Ear ये कान का structure है ये एंडोक्राइन सिस्टम है और ये मानव का कंकाल तंत्र ये आगे आप देख रहे हैं ये Asterial System है Human Body का ये Human Body Nervous System इसके बाद आप देख रहे हैं Human Respiratory System ये Life Cycle और शिल्क बॉर्म ये DNA है Double Helix Model ये Human Digestive System है ये Human का ये Animal Cell है कोसी कर्च से बोलते हैं ये Human Brand मानव का मस्तिज का स्ट्रक्चर है इंटर्नली ये The Autonomic Nervous System इंटर्नली Autonomic Nervous System है Human का ये Human के आई है यानि आँख इंटर्नली सिस्टम है ठीके इसमें आप देख रहे हैं ये Space Man रख्चे हुगे हैं ये Space Man जैसे आपको दखा रहे हैं ये ये आप देख रहे हैं ये Sponge है और फिरा में आता है और फिरा फॉयलम में Sponge ये आता है और भी इस स्पेसिमेन है, अर्थबॉर्म है, फेरे टीमा पॉस्ट को ऐसे बोलते हैं, ठीक है, इसे हिंदे में केच्वा भी बोलते हैं, और भी ये रखा है लिजार्ड, छिपकली, ये सारे स्पेसिमेन आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, पाइला, पाइला गलोबोसा बोलते हैं इसको, ये स्टार फेस है, इसे तारा मीन भी बोलते हैं, सतारा मचली बोलते हैं, ठीक है, तो ये इस लेब में सारे अनिमल आपको मिलेंगे, ये दरियाए घोडा बोलते हैं, समुदरी घोडा बोलते हैं, ठीक है, फाइलम, कॉर्डेटा की जितने भी अनिमल है आपको यहां देखनों के मिलेंगे, यह आप देख रहे हैं, यह डॉक फेस है, जिसके डिसेक्षन हो था तो अभी बंद हो गया है, बैन लग गया इस पर, ठीके, तो यह सारे आपको, इस पेसिमेन आपको देखनों के मिल रहे हैं, यह लाइफ साइकल है, लाइफ साइकल है, और भी लाइफ साइकल है, यह हाउस फिलाई की लाइफ साइकल है, इसमें आप देख रहे हैं सालों साल है, जैसे जीव होते हैं, जैसे आप देख रहे हैं, सभी रख्छे होगे हैं सबी इसमें आप देख रहे हैं क्यों सुरक्षित रहते हैं इसमें 90% क्या होता है फॉर्मल्डी हाइड होता है और 10% इसमें क्या होता है वाटर होता है इस प्रकार से क्या है ये इसमें सुरक्षित पाए जाते हैं ठीक है ये सारे अनिमल आपको यहां पर देखने को मिलेंग और आपको यहाँ दिखा रहे हैं यह देखिए यह माइक्रोस्कोप हैं जहां से हम लोग क्या करते हैं सिलाइड बनाते हैं यह बनी हुई सिलाइडों को इसमें देखा जाता है ठीके यह सारे जो आप लेब देखे रहे हैं प्रकार की स्ट्रक्षर लेब है और चारों तरफ से क्या है हवा भी आती है ठीके यह सबी इसमें काम काम रहता इस प्रकार से इसमें हम क्या करते हैं बच्चों को सिखाते हैं और माइक्रोस्कोप इस प्रकार से चलाते हैं क्या करते हैं क्या नहीं इसमें आपको सब एक ही चीज़ शीखनों के मिलती है सारे केमीकल्स सारे केमीकल्स जो होते हैं या लेखे रहे हैं बच्चों से तो दूरा दूर रखते हैं क्योंक 2 पता नहीं रहता क्या है इसलिए बटाते हैं सिकाते हैं इस प्रकार की ये जन्तु विग्ञान या जिलोजी की लैब है ठीक है धन्यवाद आगे आपको दूसरी वीडियो में माइक्रो स्कोप चलाना सिकाएंगे किस प्रकार स्लाइड लगाते हैं वो आगले वीडियो में देखीएगा धन्यवाद